जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास में हम संधि के अंतर्गत व्यंजन संधि का संपूर्ण यानी ए टू जेड अध्ययन करेंगे। हम इस वीडियो में व्यंजन संधि से संबंधित सभी नियमों को एक साथ आपके लिए लेकर आए हैं, जो एग्जाम में आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होंगे। परीक्षा में व्यंजन संधि को कैसे पहचानें, व्यंजन संधि के प्रश्नों को कैसे हल करें, इससे संबंधित सभी नियमों की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के अंतर्गत मिलेगी। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अपना प्यार भरा आशीर्वाद बनाए रखें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास व्यंजन संधि। व्यंजन संधि परिभाषा देख लीजिए दोस्तों। व्यंजन से व्यंजन या स्वर से मेल के कारण हुए विकार को व्यंजन संधि कहते हैं। यानी व्यंजन का किसी भी अन्य व्यंजन से या किसी भी अन्य स्वर से मेल होता है और उस मेल यानी मिलन के कारण जो विकार परिवर्तन उत्पन्न होगा वो व्यंजन संधि कहलाता है। व्यंजन संधि के अंतर्गत व्यंजन का व्यंजन के साथ या स्वर के साथ मेल होने के कारण जो विकार यानी परिवर्तन उत्पन्न होगा उसे ही व्यंजन संधि कहा जाता है। यानी व्यंजन संधि के अंतर्गत एक तरफ तो व्यंजन का होना निश्चित है और दूसरी तरफ या तो व्यंजन होगा या फिर कोई स्वर होगा, और इनके मिलने से जो शब्द रचना में विकार यानी परिवर्तन आएगा उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। इसके कुछ नियम हैं जो इस वीडियो के अंतर्गत हम आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए दोस्तों, त और द के बाद यदि च या छ आता है, त और द, इन नियमों को आप बारीकी से समझने की कोशिश करना। च या छ आता है, च को आप बड़ा भाई मान लीजिए और इसके छोटे भाई के रूप में छ को देख लीजिए, क्योंकि ये एक ही परिवार के हैं। त और द के बाद च और छ आने पर च और छ तो अपरिवर्तित रहेंगे, लेकिन ये त और द जो है वो च में बदल जाएगा। यानी त और द स्वर रहित हैं और ये भी स्वर रहित ही रहेंगे, क्योंकि त और द के नीचे हलंत का चिन्ह लगा हुआ है। इसको उदाहरण के द्वारा स्पष्ट रूप से समझ लीजिए। उत प्लस चारण, उत त का जब च से मेल हुआ तो नया शब्द बना उच्चारण, परिवर्तन हुआ यहाँ पे त का किसके रूप में, च के रूप में। उत प्लस छिन्न, यहाँ पर त जो है उसका छ से मेल हो रहा और छ से मेल होने के कारण नया शब्द बनता है उच्छिन्न, क्योंकि त किसमें बदल जाएगा, किसमें परिवर्तित होगा, त जो है वो छ में बदल जाएगा। सत प्लस छात्र, त का छ से मेल हुआ और नया शब्द बना सच्छात्र, त जो है वो च में बदल जाएगा और पीछे वाले जो च या छ हैं वो अपरिवर्तित रहेंगे। अगला नियम देखिए दोस्तों, व्यंजन संधि इन्हीं नियमों के ऊपर टिकी हुई है। त और द के बाद यदि ज या झ आता है, जैसे च और छ था, ऐसे ही ज और झ, तो त और द जो है वो ज में बदल जाएंगे। ज और झ अपरिवर्तित रहेंगे, त और द वह ज हलंत वाला रूप यानी स्वर रहित में बदल जाएंगे। उदाहरण द्वारा देखिए दोस्तों, सत प्लस जन, इस शब्द को आप एग्जाम में बहुत सी बार देखते हो। त हलंत वाला है, पीछे ज से उसका मेल हुआ, नया शब्द बना सज्जन, यानी त जो है वो त किसमें बदल गया, ज में, इस ज में बदल जाएगा। उत प्लस ज्वल, नया शब्द उज्ज्वल, त जो है वो ज में बदल जाएगा। विपद जाल, विपद जाल, द जो है वो किस में बदल जाएगा, ज में। तो हलंत वाला स्वर रहित त या द किस में बदल जाएंगे, ज में। कब, जब त या द के बाद ज या झ आते हैं तो। इसी प्रकार से और नियम देखिए दोस्तों, त या द के बाद ट या ठ आता है, जैसे च छ आया था, ज झ आया था, वैसे ही त द के बाद यदि ट और ठ आता है तो त और द ट के रूप में बदल जाता है। केवल त और द ट के रूप में बदलेगा, हलंत वाले रूप में ट और ठ में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तत् प्लस टीका, तट्टीका, यानी त जो है वो हलंत वाले ट में बदल जाएगा। दोस्तों त और द के बाद यदि ड और ढ आता है, आप इस चीज को बारीकी से समझना, नियम सारे एक समान है, बस थोड़ा सा अंतर है। च छ था, ज झ था, ट ठ था, उसी प्रकार से ड ढ है। त और द के बाद ड और ढ आता है तो त और द के स्थान पे ड परिवर्तित हो जाएगा। उदाहरण से देखिए, उत प्लस डयन, यानी यहाँ त है, ये त किसमें बदलेगा नियम के अनुसार, ड में, तो क्या बन जाएगा नया शब्द, उड्डयन, यानी त जो है वो ड में बदल गया है। इसी प्रकार से दोस्तों त और द के बाद यदि न या म आता है, नाय या माय, पंचम वर्ण के दो रूप न और म आते हैं तो त और द जो है उसके स्थान पे न के रूप में परिवर्तन हो जाता है।
जगत प्लस नाथ, मूल शब्द जगत है, उसमें यदि नाथ शब्द मिलाया जाता है तो जगन्नाथ हो जाता है। कारण त के साथ न का मेल हुआ और त जो है वो न में बदल गया। इसी प्रकार से सद प्लस मार्ग, ये भी आपने बहुत देखा होगा। द का म के साथ नियमानुसार मेल होता है तो ये न में बदल जाएगा बदल जाएगा और नया शब्द बनेगा सन्मार्ग, द न में परिवर्तित। इसी प्रकार से उत प्लस नयन, त का न के साथ मेल हुआ और ये न में बदल जाएगा उन्नयन, त का न में विकार। तत् प्लस मैं, त का म से, ये त का म से मेल होने से त में रूप परिवर्तन होगा और ये न में बदल जाएगा। न और म में कोई परिवर्तन नहीं आएगा और नया शब्द बनेगा तन्मय, त जो है वो न में बदल जाएगा। इसी प्रकार से दोस्तों त और द के बाद यदि ल आता है, ल, तो त और द जो है उसके स्थान पर ल हो जाएगा। हलंत वाला त और द के स्थान पे हलंत वाला ल हो जाएगा यदि त और द व्यंजन के बाद ल आता है तो। उत प्लस लास यानी नया शब्द उल्लास, त के बाद ल आया और नियमानुसार त जो है वो ल में बदल गया और नया शब्द बना उल्लास। तत् प्लस लय, त के बाद ल आया और नया शब्द बना तल्ले यानी त ल में बदल जाएगा। इसी प्रकार से अ आ के अलावा किसी अन्य स्वर के बाद, दोस्तों ध्यान रखना, अ या आ के अलावा यानी प्लस के चिन्ह के पहले अ और आ स्वर न हो, इसके अलावा बाकी जो स्वर बचे नौ उनमें से कोई सा भी स्वर हो और प्लस के चिन्ह के बाद स आता है तो स का किसमें रूपांतरण यानी विकार होता है, श में, वो श में बदल जाएगा। उदाहरण से समझिए, अभी प्लस सेक यानी अ और आ के अलावा अन्य स्वर यानी ई आया है और प्लस के बाद यहां पर आपको स देखने को मिल रहा है तो स का किसमें रूपांतरण हो जाएगा, स में। ये नया शब्द बनेगा अभिषेक। इसी प्रकार से वी प्लस सम, वी में ई है और पीछे स है इसलिए बनेगा विषम यानी स जो है वो श में बदल जाएगा। नी प्लस सेद, इस शब्द को भी आप बहुत सी बार देखते हो, नी में ई है और पीछे स है, निषेध यानी स जो है वो श में बदल जाएगा। इसी प्रकार से अगर छ से पहले कोई सा भी स्वर आए, छ छतरी वाला, छ से पहले कोई सा भी स्वर आए तो छ जो है वो चच्छ में वो बदल जाता है, यानी उसका विकार चच्छ के रूप में होता है। छ के पहले स्वर कोई सा भी आए, यानी प्लस के चिन्ह के पहले आपको कोई सा भी स्वर दिखाई देगा और प्लस के चिन्ह के बाद छ नजर आता है तो छ चच्छ में बदल जाएगा। उदाहरण से देखिए, आ छादन, यानी मूल शब्द छादन है और इस छादन यानी छ का आ के साथ कोई सा भी स्वर हो के साथ मेल होता है, नया शब्द बनेगा आच्छादन, यानी यहाँ पर छ जो है वो चच्छ में बदल गया। ये देखिए दोस्तों, अनु प्लस छेद, यहाँ पर कोई सा भी शब्द है, कोई सा भी स्वर है प्लस के चिन्ह के पहले और पीछे छ यानी अनुच्छेद, यानी ये जो छ है वो चच्छ में बदल जाता है। आगे देखिए दोस्तों, त या द के बाद श आए तो त और द के स्थान पर तो च हलंत वाला स्वर रहित हो जाता है और स के स्थान पर छ हो जाता है, यानी श में जिस भी स्वर की मात्रा लगी होगी छ में उसी स्वर की मात्रा शामिल रहेगी। कहने का मतलब त और द के बाद श आए तो त और द तो छ च में बदल जाएगा और श जो है वो छ में बदल जाएगा। उदाहरण से देखिए, तत् प्लस शिव, नियमानुसार आगे त है पीछे श है तो नया शब्द बना तच्छिव। अब यहां पर ये त जो है वह त च में बदल गया स्वर रहित, और जो स है वो छ में बदल गया। श में जो मात्रा लगी हुई है वही मात्रा आपको छ में भी देखने को मिलेगी। त च में बदला और श छ में बदला। उत प्लस शिष्ट, नया शब्द बना उच्छिष्ट। त जो है वो च में बदला और श जो है वो छ में बदला। श पे जो मात्रा है स्वर की वो छ में भी नजर आएगी, यानी त च में बदला, श छ में बदला। त या द के बाद ह आता है तो त और द के स्थान पर, त और द के स्थान पर दोस्तों द हो जाता है और ह जो प्लस के चिन्ह के बाद आया है उसके स्थान पर ध हो जाता है, यानी त और द के स्थान पर तो आपको द के रूप में विकार नजर आएगा और ह के स्थान पे ध के रूप में परिवर्तन नजर आएगा। उदाहरण से समझिए, उत प्लस हरण उद्धरण, यानी त नियमानुसार पीछे ह नियमानुसार, तो त का तो बन जाएगा द और ह का बन जाएगा ध, यानी हो जाएगा नया शब्द उद्धरण। उत प्लस हार, यानी त और ह का मेल हुआ, इस मेल के कारण जो त था वो द में बदल जाएगा और ह जो था वो ध में बदल जाएगा, नया शब्द बनेगा उद्धार। इसी प्रकार दोस्तों, जब वर्ण के प्रथम वर्ण किसी भी वर्ग, पांच वर्ग हम मानते हैं, उन पांच वर्गों में से किसी भी वर्ग का प्रथम वर्ण के बाद कोई सा भी स्वर आ जाए, प्लस के बाद कोई स्वर नजर आए आपको, या फिर वर्ग का तीसरा या चौथा वर्ण, जैसे क ख ग घ, क वर्ग का ग और घ तीसरा और चौथा वर्ण माना जाता है, या फिर य र ल व, इनमें से कोई सा भी वर्ण आ जाए तो जो प्रथम वर्ण है जो प्लस के चिन्ह के पहले आता है, उस प्रथम वर्ण के स्थान पर उसी वर्ग का, यानी प्लस के चिन्ह के पहले जिस वर्ग का प्रथम वर्ण आया है उस प्रथम वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का तीसरा वर्ण हो जाता है। यानी आगे जो प्रथम वर्ण है, ये प्रथम वर्ण इसी वर्ग के तीसरे वर्ण के रूप में बदल जाएगा। उदाहरण के साथ समझिए, तत् प्लस आचरण, तो त क्या है, अपने वर्ग का प्रथम वर्ण, ये प्लस के चिन्ह के पहले आया है, बाद में कोई सा भी स्वर आए नियम पूरा, तो त के बाद कोई सा भी स्वर आ गया है तो तीसरा जो वर्ण है वर्ग का, भाई स्वर का तो हो नहीं सकता कोई तीसरा वर्ण, यानी आगे वाला जो शब्द है उसी वर्ग का तीसरे वर्ण के रूप में ये त बदल जाएगा, यानी सत प्लस आचरण जो है वो सदाचरण हो जाएगा। त वर्ग का तीसरा वर्ण द है, तो त जो है वो द में बदल जाएगा, त थ द, तो द तीसरा जो वर्ण हुआ त उसी में परिवर्तित हो जाएगा। दिक प्लस गज, अब क जो प्रथम वर्ण है क वर्ग का, जब इसका मेल अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण ग से हुआ तो ये क क ही वर्ग के तीसरे वर्ण यानी ग में बदल जाएगा। यहाँ ग से कोई मतलब नहीं है, लेकिन क का तीसरा जो वर्ण है वो ग है, तो ये क अपने वर्ग के ग में बदल जाएगा। सट प्लस भुज, ट अपने वर्ग का प्रथम वर्ण है, तो ट का मेल किससे हुआ? अपने ही किसी भी वर्ण के तीसरे या चौथे वर्ण से, तो भ चौथा वर्ण है, इससे मेल होने के कारण यहाँ पर ट जो है वो अपने ही वर्ग यानी ट ठ ड, तो ड यानी तीसरा वर्ण ट वर्ग का इसमें बदल जाएगा और नया शब्द बनेगा षडभुज। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और हमारे YouTube चैनल Hindi Academy को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, धन्यवाद।